स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pariksha halt 247 में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हम JSSC CGL को टारगेट कर रहे हैं और JSSC CGL की पेपर टू यानी कि रीजनल लैंग्वेज के अंदर अगर आपने खोरठा लिया है तो खोरठा की यहाँ पर हम पूरी तैयारी कर रहे हैं, बहुत शानदार तरीके से सब कुछ कवर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है, 45 डेज के अंदर पूरा सिलेबस को कवर करेंगे और इसके जो MCQ को भी देखेंगे, लेकिन यह MCQ हमारा फाइनल नहीं है दोस्तों। इसके बाद जब हम सिलेबस को कवर कर लेंगे तो केवल अभी आपको दिखा रहे हैं कि ऐसा MCQ होता है। अगर आप इन इसको डिटेल में पढ़ते हैं, अच्छे से देखते हैं तो MCQ आप कर पाएंगे, लेकिन जब यह सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद केवल क्वेश्चन और क्वेश्चन होगा और इतना क्वेश्चन करेंगे कि एग्जाम में जाएंगे और एग्जाम लगेगा ही नहीं कि हम एग्जाम देके निकले हैं, 100 के 100 क्वेश्चंस हमसे होंगे। आपको यह मन में लाना होगा और हम उस प्रकार से यहाँ पर तैयारी भी कर रहे हैं। दोस्तों, 100% फ्री यहाँ पर हम खोरठा की तैयारी करवा रहे हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए। और दोस्तों, खोरठा के साथ ही साथ अन्य सब्जेक्ट की भी यहाँ पर हम बहुत अच्छे से क्वालिटी कंटेंट आपको दे रहे हैं, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। दोस्तों, आपके सपोर्ट की जरूरत है, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही हमें मेहनत करने को मोटिवेशन मिलती है, हमें मेहनत करने को एनर्जी मिलती है। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए चैनल को, क्योंकि आपके सपोर्ट से हमें मेहनत, आपके लिए हम दिन रात मेहनत कर रहे हैं, तो आपके सपोर्ट, आपके अप्रिसिएशन की जरूरत है। दोस्तों, आज साहित्य की अन्य विधाएं में हम शब्द चित्र करेंगे। एक सेक्शन दिया गया है साहित्य की अन्य विधाएं में शब्द चित्र। चलिए आगे देखते हैं। ये जो शब्द चित्र है इसमें चार सेक्शन दिया गया है, चारों को अच्छे से शानदार तरीके से कवर करते हुए हम खबर ये करेंगे। अभी हम लोगों ने संस्मरण देखा है। संस्मरण में जो है दो डायर क्या बोलते हैं वो, उईड़ गेलक फुलवा रह गेलक बांस, और एक है बोरवा अड्डा अखय बोर। ये दो संस्मरण को हमने देखा और उसके MCQ को देखा है। मैंने कहा यह MCQ लास्ट नहीं है, इसके बाद हम लोग जब पूरा कवर कर लेंगे तब MCQ करेंगे, सेट लगाएंगे, क्वेश्चन लगाएंगे, फुल लेंथ टेस्ट करेंगे, सब कुछ करेंगे। और आज जो है हम लोग शब्द चित्र स्टार्ट करेंगे, इसके बाद यात्रा वृतांत करेंगे, जीवनी करेंगे, सब कुछ करेंगे। शब्द चित्र में दो शब्द चित्र दिया गया है, एक है रईसका और दूसरा है पूटी आर पालू। क्या है? रईसका और पूटी आर पालू। तो ये दोनों शब्द चित्र को देखेंगे, इसके MCQ को देखेंगे। आज हम लोग रईसका देखेंगे और इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे और कल हम लोग पूटी आर पालू देखेंगे। चलिए देखते हैं रईसका शब्द चित्र। दोस्तों, रईसका शब्द चित्र जो है, रईसका का मतलब आप यह समझिए जो गाने बजाने और नाचने वाले होते हैं, जो कि हम लोगों के जीवन में एक रस को घोलते हैं अपने टैलेंट के द्वारा, अपने गाने बजाने और नाचने के एक स्किल के द्वारा एक आ, हमारे जीवन में एक रस को घोलते हैं, वह रईसका है। यहाँ पर रईसका एक व्यक्ति है जिस जो कि ना, नाचता गाता बजाता है, बहुत अच्छा नाचता है गाता है, उसके सुर में एक मधुर सुर स्वर है, गा, गाने में बजाने में नाचने में बहुत ही ज़्यादा पारंगत है और उसी के बारे में यह पूरा शब्द चित्र है। और इस शब्द चित्र को लिखा गया है बी एन ओहदार जी के द्वारा। किसके द्वारा? बी एन ओहदार जी के द्वारा पूछा जाता है, इसीलिए आप याद रखिएगा, रईसका शब्द चित्र को बी एन ओहदार जी ने लिखा है और इस रईसका शब्द चित्र जो है लिया गया है हमारे सिलेबस में कहां से, तो दू डायर परास फूल नाइन्थ क्लास की खोरठा की किताब है दू डायर पलास परास फूल, और उसी बुक से यह रईसका शब्द चित्र लिया गया है, याद रखिएगा। इस रईसका शब्द चित्र का जो मुख्य पात्र की अगर बात करें तो एक ही मुख्य पात्र है रईसका, और इसका कोई अन्य नाम यहाँ पर नहीं दिखता है, लेकिन कुछ लोगों के द्वारा, गांव के लोगों के द्वारा, गांव की बेटियों लड़कियों के द्वारा इसे प्यार से रिझू कहा जाता है। और रिझू का मतलब आप समझते होंगे, आप अगर किसी पर रीझ जाते हैं, आप किसी पर अगर फ्लैट हो जाते हैं, आप किसी को दिल दे बैठते हैं, तो उसे कहता है कि मैं उस पर रीझ गया, रीझ मुझे रिझा दिया है ना। तो रईसका का इस प्रकार का पर्सनालिटी यहाँ पर दिखाया गया है। रईसका का जो एक चित्र इमेज यहाँ पर दिखाया गया है कैसा, तो री उसको देख करके कोई भी मोहित हो जाता है, उसके उसका जो पर्सनालिटी है, उसका शरीर, उसका रूप रंगत को देखकर कोई भी रीझ जाता है, उसके गाने बजाने नाचने के स्कूल के स्किल को देख करके कोई भी उससे रीझ जाता है, इसीलिए उसे प्यार से रिझू कहा जाता था, रिझू। उसका जन्म जो है, रईसका का जन्म एक साधारण परिवार में हुआ था, भादों के अष्टमी रात में। भादों के अष्टमी अंध मतलब भादों का जो अंधरिया होता है, अष्टमी रात को इसका जन्म हुआ है एक साधारण परिवार में, याद रखिएगा। इसके जन्म गांव का नाम क्या है, चारी। क्या है, चारी है, याद रखिएगा चारी। और यह अपने माँ के पेट से ही जब वह उसका जन्म हुआ था तो जन्म के समय ही कहा जाता है कि इसमें लिखा गया है कि रईसका के माथे पे, टिकासन पे जो ढोल और मांदर जो है छपा हुआ था। क्या था, ढोल और मांदर के छापा वह लेते आया था, जन्म के साथ ही लेते आया था। तो ढोल और मांदर ऐसा पूछेगा कि, कि रईसका के टिकासन पर जन्म से ही क्या छिपा छपा हुआ था, तो आपको बताना होगा ढोल और मांदर। और ढोल और मांदर एक वाद्य यंत्र होता है, एक म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट होता है दोस्तों, जिसे बजाया जाता है मांदर। आप लोग नहीं देखे होंगे, अगर देखे होंगे तो ठीक है, इस तरह का होता है। और यहाँ आदिवासी जनजाति लोग जो है इसको बजाते हैं और खुशी मनाते हैं, ठीक है। तो नाचते गाने वाले बजाने वाले को रईसका यहाँ से कहा गया। और रईसका की यह कहानी है, देखते हैं क्या है। रईसका को रिझू भी कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, मैंने बताया कि इस पर इसका यह रूप रंगत इस प्रकार का था कि इस पर सब कोई रीझ जाते थे, फ्लैट हो जाते थे, ठीक है, मंत्रमुग्ध हो जाते थे इसके रूप रंगत को देख करके। तो देखिए क्या होता है कि यह अपने माँ के पेट से ही, जन्म से ही ढोल और मांदर इसके टिकासन पर छपा हुआ था। तो लोग जो है इस चीज को देखकर बहुत आश्चर्यचकित हो गए। ये देखी के मतलब यह जो देखा कि उसके माथे पर ढोल और मांदर छापा है, तो ये देखी के टोला टाटिक लोग हाईचक भेला, मतलब कि यह देख करके जो उसके गांव समाज का आसपास के लोग हैं वह आश्चर्यचकित हो गए, अरे ये क्या। अब क्या होता है, गांव का जो पाहन होता है, गांव का जो पुजारी होता है, आदिवासी लोगों का जो गांव का पुजारी होता है, पाहन कहा जाता है, उसने कहा था कि यह जो आपका लड़का है, यह जो बच्चा है, बहुत बड़ा रिझवार होगा। रिझवार मतलब रिझाने वाला, लोग इस पर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे, लोग इसके गाने बजाने नाचने की स्किल को देखकर कर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। यह एक बहुत बड़ा रिझवार होगा, बहुत बड़ा रईसका होगा यह, इसीलिए उसे रिझू भी कहा जाता था। तो कहा, उसने कहा था गांव का पाहन, यह एक बहुत ही बड़ा आगे चलकर रिझवार होगा और इसका मुंह झूठी जब तुम लोग करवाओगे, एक प्रथा होता है एक दोस्तों जिसमें कि बच्चों का मुंह झूठी कराया जाता है, उसके बाद बच्चों को अनाज वगैरह दिया जाता है। तो उस प्रथा में पाहन जी ने कहा था कि इसका मुंह झूठी जो है तुम लोग किससे करना, ढोल और मांदर से करना। किससे? ढोल और मांदर से करना। और क्या बोले आगे कि एकर जोड़ के गीत बजवैया ग-, बजवैया गवैया क्यों ना हो तो, मतलब पाहन जो पाहन जी ने कहा था कि इसके जोड़ का गाने वाला, बजाने वाला, नाचने वाला इस धरती पर कोई नहीं होगा इसके जोड़ का। इसका मुंह झूठी तुम लोग ढोल मांदर से करना और यह जो है बहुत बड़ा आगे चल के रिझवार होगा, जिसको देख करके लोग जो है रिझ जाएंगे। बेटी छुआ मतलब लड़की लड़की जो है गांव की, उसको प्यार से, बेटी छुआ जो है छोटी छोटी लड़की बच्ची, उसको प्यार से क्या कहती थी, रिझू कहती थी। याद रखिएगा, उसको प्यार से रईसका को रिझू कहती थी। जैसन ओकर नाम तैसन ओकर काया और भुजा, जिस प्रकार का उसका नाम था रिझू, रिज रईसका रिझू, मतलब जिस पर कि लोग फ्लैट हो जाते हैं उसके रूप रंगत को देख करके, तो जिस प्रकार का उसका नाम था वैसे ही उसका काया, मतलब वैसे ही उसका शरीर, वैसे ही उसका देह और भुजा था। भुजा मतलब उसी प्रकार का उसके नाम को क्या कर रहा था, सेटिस्फाई कर रहा था। वैसे ही लाव लहसर देही, मतलब पूरा बहुत अच्छा शरीर, चौड़ा शरीर, बढ़िया देखने में उस प्रकार से। ऐठाइल ऐठाइल बाह, मतलब एक जो भरगर जवान होता है ना उसको बोला जाता है ऐठाइल ऐठाइल बाह। देख करके कोई कहेगा हाँ है ये कोई, है ना, उस प्रकार का बाह। चाकर छाती मतलब चौड़ी छाती। अमोसा रात नियर गुजगुज करिया चू घुघचल चूल, मतलब अमस्या के रात का जो, अमस्या का रात कैसा होता है, बहुत ही काला होता है जिसमें कुछ भी दिखाई नहीं देता है, उसी को गुजगुज काला रात कहा जाता है। तो उसी प्रकार का काला घुघचल मतलब घुंघराया हुआ चूल था जो कि कंधा तक लटकता था। पिंधना ओढ़ना वैसने ललकवारी, और पहनावा ओढ़ना ओढ़ा ओढ़ावा भी जो उसका था वैसे ही लाल लाल ललकवारी था। मुंड मुंडे बांधल लाले लाल लाले लाल ललकवारी गमछा, कहता है कि मुंह पर वह सर पर जो है क्या कर, देखिए बहुत मस्त शरीर है, बहुत जवानी एकदम भरकर जवानी दिख रहा है, ठीक है, ऐठाइल ऐठाइल बाँ है, चौड़ी छाती, चूल जो है एकदम घुंघराइल घुंघराइल कंधा तक लटका हुआ, पहनना ओढ़ना भी एकदम लाल लाल, सर पर बांधा हुआ है लाल गमछा और आ, कमर में खोसा हुआ है, ए, सॉरी, और उसके ऊपर क्या है, मयूर पंख खोसा हुआ है। सोच लीजिए कैसा इसका चित्रण आप लोग अपने दिमाग में कीजिए। कल कहता है कि और उसके और, और उसके ऊपर क्या है, लील लगावल धोती और डंडाइल खोसल बांसी। सभी कहता है कि नील, आप लोग इससे पहले जब हम लोग गांव समाज में होता था कि जब कपड़ा वपड़ा साफ किया जाता था तो उसके बाद नील जरूर देता था, ताकि वो जैसे हम लोग स्कूल भी जाते थे तो शर्ट वगैरह में नील लगाते थे। तो कहता है कि उसी प्रकार से नील दिया हुआ धोती और डंडाइल मतलब कमर में डंडाइल, कमर में जो है खोसा हुआ बांसुरी। देखिए एक चित्रण एक कृष्ण भगवान की जैसा यहाँ पर दिखाया जा रहा है। उसके बाद क्या कहता है मिलाई रूप रहे ऐसन कि नजरे सब बेटी छुआ रिझ जाई। मतलब कुल मिला के इस प्रकार से रूप उसका था कि एक नजर में जो बेटी छुआ है, जो लड़की है, जो बच्ची है, उसको देख करके उस पर फ्लैट हो जाएगी, रिझ जाएगी, आकर्षित हो जाएगी, मोहित हो जाएगी, मंत्रमुग्ध हो जाएगी उसको देख करके। बियारी खाई के, देखो बियारी दोपहर का खाना होता है, ठीक है, तो बियारी खाई के घर से निकल हलक और रात भरे रात भरे सात गांव एक अखराग पुराई देहलक। कहता है कि वह क्या करता था, खाना खा करके घर से निकलता था और रात भर में वह रात भर क्या करता था, गाना बजाना अपने टीम पलटन के साथ करते रहता था। गांव-गांव जा करके अलग-अलग जगह लोगों को, अ, लोगों को मनोरंजन करता था, लोगों का मनोरंजन करता था। तो जा जा करके मनोरंजन करता था। तो वह घर से निकलता था खाना खा करके और रात भर में सात गांव पुरा देता था। याद रखिएगा, रात भर में वो कहाँ कितना गांव पुरा देता था, यहाँ लिखा गया है तो पूछा जाएगा कि रात भर में सात गांव को पूरा वह क्या करता था, छान मारता था, पुरा देता था। पैत गांव एक झुमराहा झुमराही और रिझवार सब ओकरा आसरा जोहैत रहल। कहता है कि हर एक गांव का, हर एक गांव का रिझवा, झुमराहा मतलब गाने वाने वाले को कहा जा रहा है कि जो झुमराहा झुमराही है गाने वाले नाचने वाले का, और जो रिझवार है इसी के जैसा जो रईसका यह भी था, और इसी की तरह जो अलग अलग गांव में जो रिझवाना रिझवाने वाला नाचने गाने वाला लोग था, इसका आशा, इसका प्रतीक्षा, इसका राह ताकते रहता था कि कब आएगा कब आएगा। जोहित का मतलब यही होता है, कहते रहता था। झलफलिया भई जातल तभे वो घर सो जातल, और रात भर वो नाचते गाते बजाते रहता था अलग अलग झुमराहा झुमराही के साथ, रिझवार सबके साथ अलग अलग गांव में जा जा करके। और जब सवेरे थोड़ा सा क्या होता था, परछाई प्रकाश आने लगता था, उस टाइम पर जाकर वो अपने घर की ओर लौटता था। ऐसन रहे रिझू और रईसका, मतलब ऐसा ये ये है कहानी रिझू, या फिर आप जो बोल लीजिए रईसका बोलिए या फिर रिझू बोलिए, यही थी रईसका या फिर रिझू, जो आप कहिए। रईसका ई गुणटा, रईसका का मतलब रईसका जो था, जो रिझू है, इसका ये गुण को देख करके किसी किसी को अच्छा नहीं भी लगता था कि अरे ये गाना गाता है, बजाता है, लड़की लोग जो गांव की छोटी बच्ची लड़की है इस पर फ्लैट होती है, मंत्रमुग्ध होती है। तो बहुत सारे ऐसे आपने देखे होंगे कि किसी का बड़ाई को, प्रशंसा को सुन करके किसी को अच्छा नहीं लगता है। आप अगर जो जलन वाला आदमी, ठीक है, तो किसी किसी को क्या होता था, अच्छा नहीं लगता था। और क्या, और ओकर कुछ लोग मुइद बन गया, मतलब उसका दुश्मन कुछ लोग बन गया, ठीक है, मुइद दुश्मन बन गया, याद रखिएगा, मुइद उसका बन गया, मुइद दुश्मन बन गया, ठीक है। तो अब दुश्मन बन गया। कहता है रईसका पैत रात नदी पार झूमर खेले जाहल और गांवे के नदी में बाढ़ आवे। कहता है रईसका प्रत्येक रात को क्या है, झूमर खेलने के लिए नदी पार करके दूसरे गांव में जाता था। अब जब वह नदी पार करके दूसरे गांव जाता था झूमर खेलने के लिए, तो गांव की नदी में अब जब कभी बाढ़ आ जाता था तब वो क्या करता था, तखन उ नदी के दुइयो धारे, नदी ये है, ठीक है, और नदी के दोनों किनारे पर क्या है, पेड़ है, ठीक है, नदी के दोनों किनारों पर पेड़ है और ये नदी है, तो ये नदी पार करके इस पार आ जाता था और यहाँ पर झूमर नाचता गाता था रईसका सबके साथ, रिझवार झुमराहा झुमराही सबके साथ। तो कहता है कि जब बाढ़ आ जाता था इस नदी में तो ये क्या करता था, दोनों ओर जो पेड़ होता था इस पेड़ में, इस पेड़ में एक रस्सी लगा दिया और इस पेड़ में एक रस्सी लगा दिया था वो, और इसी रस्सी के सहारे वो क्या करता था, नदी पार कर जाता था। क्या कह रहा है, दुइयो धारे गाछे एगो डोराय बांध और ओकरे से पार हेवहल, ई रहस्य सब नहीं जानत। और इस रहस्य को सब कोई नहीं जानता था कि जब बाढ़ वगैरह आता है तो यह नदी किस प्रकार से पार करता है। पैत भादो पूर्णिमा झिकझोर लागा हले, कहता है कि भादो पूर्णिमा, हर एक भादो पूर्णिमा की रात को जो है पूरा झिकझोर, मतलब बहुत ही तगड़ा तरीका से एक जश्न मनाया जाता था। झिकझोर लागा हलक गांवे एगो बोन तरिया, कहता है कि झिकझोर लगा हलक, मतलब बहुत ज़्यादा जश्न वश्न मनाया जाता था धूमधाम से हर एक भादो की रात को, भादो पूर्णिमा की रात को। गाँव गांव एगो बोन तरिया गांव, एक एक पहाड़ के नीचे जो है एक गांव था, बोन तरिया गांव, एगो बा, बाढ़ गांव, क्या बोलता है, अखरा रहलक, बारह, ठीक है, बारह गांव है ना। मतलब कहता है कि एक गांव का जंगल के पास, जंगल के नीचे, पहाड़ के नीचे एक क्या होता है, बोनतरिया, उसी जंगल में गांव है और उस गांव में बारह गांव का लोग जो है, बारह गांव के रईसका, झुमराहा, झुमराही और लोग जो है उस जगह पर जुटते थे, उस जगह पर आकर के जुटते थे और उस भादो की पूर्णिमा की रात को वहां पर जश्न मनाया जाता था, नाचना गाना बजाना होता था और हर एक भादो पूर्णिमा की रात को ऐसा होता था। तो हुआ वहां पर क्या होता था, बारहों गांव एक रईसका जमा हवा हला और रास रचावा हला। वहां पर उस जगह पर बारह बोनतरिया मतलब जंगल के बीचों बीच जो है बारह गांव के, बारह गांव के जो रईसका है वहां पर जमा होते थे, जुटते थे और नाचते थे, गाते थे, रास रचाते थे। एक बार, एक, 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 एक बार की बात है, ऐसे ही भादो पूर्णिमा के रात और बरगांवा अखरे रास लागे रहे। कहता है एक बार की बात है, इसी प्रकार की भादो पूर्णिमा का रात था और आ, क्या था कि वही बर, बरह गांवा जो है जहाँ पर कि लोग एक जगह जुटते थे, बारह गांवों के रईसका रईसकी है ना, जो लेडीज रईसकी होती थी नाचने गाने वाली, उसे रईसकी कहा जाता है, वह लोग झुमराहा झुमराही है ना, रिझवार, ये सब जब सब कोई क्या होता था एक जगह पर आकर के जुटते थे बरहगावा, तो उसी जगह बरहगावा अखरा जहां पर जुटने का जगह था, तो एक भादो की पूर्णिमा की रात थी और वही होने वाला था बरहगावा में इसी प्रकार का रास लगना था, नाच गान होना था। तो कहता है उसी समय क्या होता है, सूप उजला पानी बरसल, मतलब बहुत तेज जो है पानी बरसता है उसी दिन। अब क्या होता है, नदी नाले टीपे टनटनाए के भोर भोरल हल, और जब पानी बहुत ज़्यादा पड़ता है नदी नाला जो है बहुत तेज भर जाता है। अब क्या होगा, ये जो नदी नाला भर गया तो वो जो जिस नदी से पार करके वो गांव पार करके जाता था उसके वहां पर नाचने गाने के लिए, तो ये नदी भी भर गया। अब कहता है ई भोरल नदी पार करेक्टा बड़ी कठिन काम। ये जो पूरा भरा हुआ उब डुब लबडब जो नदी भरा हुआ था उसको पार करना एक बहुत ही मुश्किल का काम था। लेकिन रईसका के रीझ और दृढ़ निश्चय ले बोड़ नदी के बाढ़ ना है। लेकिन रईसका का जो एक आकर्षण था, जो एक खिंचाव था, एक टान था नाचना गाना बजाना के प्रति, तो इस रीझ को और दृढ़ निश्चय के आगे यह नदी का बाढ़ भी कुछ नहीं था। ठीक है, रईसका सोझाइल नदी पार करे लाए, रईसका कुछ नहीं देखा, आओ देखा ना ताओ, वह जो है नदी पार करने के लिए निकल पड़ा। रईसका रईसका सोझाइल नदी पार करे लाई, मतलब रईसका जो है नदी पार करने के लिए निकल पड़ता है। लेकिन नदी धार पहुंची के पहले ले बांधल डोरा के खोजल और सकत से बांध के नदी पार करे लागल। लेकिन नदी किनारे पहुंचने से पहले वह क्या करता है, जो बांधने का डोरा बांध, जिससे रस्सी बांधना होता है उसे, उसको खोजता है और पूरे ताकत के साथ पूरे अच्छे से जो है रस्सी को बांध देता है उसको, और फिर उसके बाद क्या करता है, नदी पार करने लगता है। लेकिन ठीक मांझा मांझी आयल के डोरा टूटल और रईसका नदी के बोहाई गेल। कहता है लेकिन बीचों बीच आते आते क्या होता है, डोरा जो रस्सी जिसने बांध करके वह पार कर रहा था वह नदी किसी प्रकार, वह रस्सी किसी प्रकार से टूट जाता है और रईसका जो है वह नदी में बह जाता है। नदी की में क्या होता है, वह बह जाता है। अब क्या होता है, ओखिन ओकरा डोर डोरा के काट तनी कमजोर कर दिल रहती। कहता है कुछ लोग हैं जो कि उसके डोरा को काट काट करके थोड़ा कमजोर कर दिए थे। यहाँ पर कुछ इसका बात नहीं है, जिक्र नहीं है, लेकिन वही बह गया नदी में। ठीक है, वही बीचों बीच क्या होता है, रस्सी टूट जाता है और बह जाता है। बरगावा जहां पर कि नाच गाना जश्न मनाना था भादों की पूर्णिमा की रात को, जहां हर पूर्णिमा की रात को होता था, वहां पर होने वाला था। तो वहां पर लोग जो थे यह रईसका का, रिझू का इंतजार कर रहे थे। रात भर उसका आशा देखा। ठीक है, जब वो रईसका नहीं आया, किसी को विश्वास नहीं था कि रईसका नहीं आएगा, तो क्या होता है, रईसका जब नहीं पहुंचता है तो सब कोई सोचता है अरे ये क्या हुआ, रईसका क्यों नहीं आया। तो उसका खोजबीन होने लगा, खोजारी होने लगा, खोजायर होवे लागल। उसके बाद क्या होता है, दिन भर उसको खोजने के बाद सांझ को, शाम के टाइम पता चलता है कि, कि दूर किसी गांव में रईसका का लाश मिला है और जो उसका लाश है, जो उसका मुर्दा, जो उसका मुर्दा शरीर है, उसके अंतिम क्रिया करने का बात चलने लगता है कि इसका अंतिम संस्कार कैसे किया जाए। फिर क्या होता है, कफन कर बातें रईस की बेटी छुआ अपन अचरा फायर के रसका के गाते डाले लगला। जब आता है बात कि अब उसका अंतिम संस्कार किया जाए और कफन का बात चला, तो कफन के बात आते ही जो रईस की, रईसका यह था और रईस की जो नाचने गाने वाली जो उसके साथ की करने वाली थी, तो सब कोई इसको प्यार करता था, सब कोई उस, सब कोई को इससे स्नेह था, सब कोई इससे रीझा हुआ था, सब कोई उस पर मंत्रमुग्ध था इसके रूप और रंग को, रंगत को देखकर, और रईसका था भी बहुत अच्छा लड़का। ठीक है, तो क्या होता है कि रईसका जब, जब कफन की बात आती है तो जितनी भी रईस की बेटी छुआ थी, लड़की बच्ची थी, सब लड़की वगैरह थी, वह क्या करता है, अपना आचरा को फाड़ करके, जो उसका आचरा होता है साड़ी का या फिर सलवार पल्लू जो होता है, आचरा फाड़ फाड़ करके रईसका के शरीर में डालने लगती है। कहती है कफन के लिए हम लोग आचरा देंगे इसका, मतलब इतना प्यार था रईसका से सबको। अब देखिए देखते देखते आचरा कर ढेर लाग गेल और देखते ही देखते आचरा, आचरा उसका कफन के लिए जो आचरा सब कोई फाड़ने लगी तो देखते देखते अचरा का एक ढेर, एक पहाड़ बन जाता है। और फिर बेटी छुआ अपने मुड़े, फिर क्या होता है, बेटी छुआ अपन मुड़े खोसाए, अ, खोसल बांसे ककई निकाल के जमा कर देला। अब क्या होता है कि बेटी छुआ जो म, लड़की वगैरह है, अपने मुंह पर, अ, जो खोसने वाला जो वो लोग, अ, रसका, रईसका लोग होती है, वह एक प्रकार की बांस का कुछ लगाती हैं, ठीक है, तो ककई उसे कहते हैं। अब वह ककई निकाल निकाल करके जमा करने लगती है। अब देखते देखते ककई का क्या होता है, पहाड़ बन जाता है। इतना प्यार था सबको इससे, ठीक है। अब आचरा का कफन बन गया और ककई के सारा बनवल गेल। का सारा मतलब क्या होता है, जो लाश को जहां पर, अ, अच्छे से सजाया जाता है और उसके बाद लाश को जलाया जाता है तो उसे सारा कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर यह समझ लीजिए, तो सारा उसका बनाया गया, अचरा का कफन और ककई का सारा बनाया गया। उसके बाद क्या होता है, जब उसको सजा दिया जाता है और उसको अब क्या होता है, आग कौन देगा। अब आता है बात कि आग कौन देगा, तो आग देने वाला का तांता लग जाता है, मैं दूंगा, मैं दूंगा, मैं दूंगा। इतना प्यार था सबको रईसका से, आग देने वाला का तांता लग जाता है। देखते देखते रईसका काया, अब आग भी दे दिया जाता है और रईसका का जो शरीर है वह इस पंचतत्व में विलीन हो जाता है, इस हवा में विलीन हो जाता है। और फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद उस नदी का, जिस नदी में रईसका डूब करके मर गया, बह करके मर गया, उस नदी का नाम आगे चल करके रईसका नदी रखा गया। देखिए क्या प्यार था, रईसका नदी रखा गया। और लेखक यानी कि बी एन ओहदार जी लिखते हैं कि अभी भी रईसका नदी के किनारे से अगर कोई जाता है रात दिन, तो वहाँ से रात के गुजरते हुए एक उदासी का गीत सुनाई पड़ता है। अभी भी ऐसा फील होता है कि शायद रईसका उदासी से गीत गा रहा है। काहे राजा काहे राजा हो, काहे राजा काहे राजा हो, रसका मरवले। मतलब उस नदी को कहा जा रहा है कि क्यों रईसका को मार दिया तुमने। अखरा जे सुना भैले, मतलब वह जो अखरा जहां पर कि लोग मिलजुल करके नाचते थे, गाते थे, और रईसका वहां पर अपना क्या करता था, अपना छटा बिखेरता था। कहता है अखरा आज सुन हो गया, ढोल मांदर में घून लग गया। मतलब कोई उसे बजाता वजाता नहीं है, घून होता है एक तरह का कीड़ा होता है जो लग जाता है तो उसे खराब कर देता है लकड़ी वगैरह को। तो कहता है इस सब में घुन लग गया, हम लोग को खुशी छीन गई, क्यों मार दिया। तो यही कहता है काहे राजा काहे राजा हो, रसका मरोले, अखरा जे सुना भैये गेला। अखरा उन लोगों का जहां पर नाचता गाता था वह सुना हो चुका है। अखराई रे दैया मकरा भी यही है और गेलई मंदरा घून लागी गेल। मतलब यह कविता, यह गीत जो है अभी भी जब कोई रातों रात वहां से गुजरता है तो एक उदासी का गीत वहां सुनाई पड़ता है। तो यह एक जो कहानी था वह एक लोक कथा जैसा कहानी था, जिसमें कि रईसका का वर्णन है कि रईसका कौन था, इसे रूजी कहा जाता था और यह क्या करता था। तो यह पूरा एक शब्द चित्र है। आगे हम लोग करेंगे पूटी और पालू, तब तक इसे आप देखिए और इसके पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से। आप टेलीग्राम चैनल से अगर आपने आपने ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम चैनल को तो इसका लिंक जो है कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा और वहां से आप कमेंट करके भी हमसे यह पीडीएफ को मांग सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर हम वहां डाल भी देंगे और आप कमेंट करके जब आपको अगर, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो कमेंट करके वहां से पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए हम डाल दिया करेंगे। आगे हम लोग इसका MCQ देखते हैं कि जो रईसका को रईसका जो यह शब्द चित्र है यह किस विधा का, किस टाइप का रचना है। शब्द चित्र है, निबंध है, कहानी है या फिर संस्मरण है। तो आपको बताना है यह एक शब्द चित्र है। रईसका कौन किताबें लेल गेल है, तो रईसका दो डायर परास फूल से लिया गया है। सब कुछ आप अगर अच्छे से देखें तो आपको MCQ से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यह आप देख लीजिए। आगे हम लोग पुटी और पालू जब करेंगे उसके भी MCQ को देख लेंगे और पूरा सिलेबस कवर करने के बाद व्याकरण से पहले हम लोग सेट लगाना शुरू कर देंगे और व्याकरण चलते रहेगा और व्याकरण से पहले ही सेट लगाना शुरू कर देंगे और व्याकरण साथ साथ चलेगा। आगे देखिए कि रसका का जन्म कैसन घारे हेल रहे, तो साधारण परिवार में हुआ था, है ना, हमने पहले बात किया है। रसका का जन्म कौन तिथि हेल रहे, भादो अंधरिया अष्टमी। रसका जन्मे संगे टिकासने की छापल रहे, ढोल मांदर, मेंजुर पांख, बांसी कर या फिर कोई नहीं। तो कहता है वह ढोल मांदर छपा हुआ था। रईसका कर माने हवे क्या, गावे में तेज, नाचे में तेज, बजवे में तेज या फिर सभी, तो सभी होता है, है ना। उसके बाद देखिए रईसका एक रात में कई गो गांव जाहल, तो सात गांव जाता था, हमने बताया था पहले ही। रईसका कई, कैसे मरल, तो बाढ़ ले मोरल नदी पार हेवे हल। उसके बाद बरही मांझ जाते रस्सी टूट गया, वो बोहाई गेल मतलब बह गया या फिर सभी, तो ये सभी कारणों से वह मरा था। रईसका के कफन कौन देला, तो रईसकी सब, मतलब रईसकी जो गाने वाली बेटी छुआ थी वो सब उसको अचरा फाड़ करके ये देती है। और रईसका सारा जिस पर वो लाश जला जलाया जाता है कैसे सजल, तो रईसकी सब करके ककई से, याद रखिएगा ककई दे करके वह इसको जलाते हैं। तो यह पूरा हम लोग देख लिए रईस का शब्द चित्र। अब आगे देखेंगे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है और आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक करना दोस्तों ना भूलें। वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना यह बिल्कुल फ्री है। आपके आपका सपोर्ट होगा हमारे मेहनत को, आपका अप्रिसिएशन होगा आपके लिए जो हम इतना मेहनत कर रहे हैं। दोस्तों हम लोग मिलते हैं ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक आप अपनी तैयारी को करते रहें। जय हिंद, जय।